जी हाँ नमस्कार। आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। खबर आई है ग्रुप डी के 18,218 पदों की भर्ती पर हाई कोर्ट ने अब सरकार से मांगा जवाब। यदि आपने इस एग्ज़ाम को दिया था या कोई आपका भाई दोस्त रिश्तेदार इस भर्ती में लगा हुआ है तो इस वीडियो का लिंक उनके पास अवश्य शेयर कीजिएगा और आप भी अवश्य देखिएगा और अंत तक देखिएगा। हरियाणा में ग्रुप डी के 18,218 पदों के लिए जारी नियुक्ति प्रक्रिया में अब पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पक्ष से असंतुष्टि जताते हुए प्रदेश सरकार और एच एस को नोटिस जारी कर जवाब दाखिल करने के आदेश दिए हैं। याचिका दाखिल करते हुए सिरसा निवासी दीपक पुरी सहित हरियाणा के विभिन्न जिलों में आवेदकों ने एडवोकेट सुनील कुमार नेहरा के माध्यम से भर्ती प्रक्रिया को नए सिरे से आयोजित करने की अपील की है। ये देखिएगा कि नए तरीके से इस भर्ती को आयोजित करने के लिए कहा है। याची ने हाईकोर्ट को बताया कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने अगस्त 2018 में ग्रुप डी के 18,218 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया था। इस भर्ती के लिए 10, 11, 17 व 18 नवंबर को परीक्षा आयोजित की गई थी। परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछे गए थे जिसका जवाब शायद आईएएस अधिकारी भी न दे पाए। साथ ही परीक्षा 90 अंकों की थी जिसमें 25 प्रतिशत सवाल हरियाणा के बारे में पूछे जाने का प्रावधान था। लेकिन चार दिनों के आठ चरणों में हुई किसी भी परीक्षा में हरियाणा के बारे में 25 फ़ीसदी प्रश्न नहीं पूछे गए। आठ चरणों में हुई परीक्षा में ऐसे कई प्रश्न थे जो इन सभी चरणों की परीक्षा एक समान थी। यानी कि परीक्षा में बहुत कठिन सवाल मानकों के अनुरूप परीक्षा न होना सवालों को दोहराने से जुड़ी अनियमितता की शिकायत है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पक्ष में संतुष्ट व्यक्त नहीं है हाईकोर्ट और मुख्य सचिव को जारी किया है नोटिस। याची ने अमर उजाला जो कह सकते कि प्रिंट मीडिया है, उससे प्रकाशित एक समाचार के हवाले से बताया कि सवालों को लेकर हाईकोर्ट ने टिप्पणी की थी कि ग्रुप डी की परीक्षा में ऐसे कई सवाल हैं जिसका जवाब जज भी नहीं दे पाए। याचिकाकर्ता ने बताया कि इस बारे में हरियाणा के दो दिन बाद ही याचिकाकर्ताओं ने एचएससी की, एचएससी को रिप्रेश रिप्रेजेंटेशन भी दी थी, लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। अब याची ने परीक्षा को रद्द करने की और नए सिरे से परीक्षा आयोजित करने के निर्देश दिए जाने से की अपील की है। हाईकोर्ट ने प्राथमिक सुनवाई पर बिना नोटिस जारी किए एचएससी से उनका पक्ष रखने को कहा था। जब मामला दोबारा सुनवाई के लिए पहुँचा तो हाईकोर्ट ने एचएससी के पक्ष से असंतुष्टि जताते हुए हरियाणा के मुख्य सचिव व एचएससी के सचिव को नोटिस जारी करने, करते हुए जवाब दाखिल करने के लिए आदेश दिए हैं। तो देखने वाली बात होगी कि कोर्ट इस पर क्या रुख अदा करता है अब तो बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं, क्या वास्तव में अब फिर से परीक्षा होगी इस भर्ती की? देखने वाली बात होगी। आखिर भारत का न्याय प्रक्रिया थोड़ा स्लो है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ज्वाइन कर चुके हैं, चार पाँच महीनों की सैलरी भी आ चुकी है। क्या वास्तव में ग्रुप डी अब अठारह हज़ार दो सौ अठारह भर्ती फिर से हो सकती है? जरूर कमेंट करके बताइएगा और अपनी राय जरूर व्यक्त कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Like this video, subscribe this channel. Thank you.